नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Kisan Express में। किसान साथियों, आज की वीडियो में बात करेंगे अगर आपके मूंग की फसल उसके अंदर पीलापन हो गया है तो आप इस समस्या का किस प्रकार निदान करेंगे। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। किसान साथियों, अगर बात की जाए मूंग की तो मूंग पूरे भारत में अच्छी खासी मात्रा में बोया जाता है, लेकिन जो हमारी मूंग है, मूंग की जो फसल है वो कई बार पीली हो जाती है। किसान साथियों, अगर बात की जाए, जैसे आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं तो कुछ इस प्रकार जो हमारी मूंग की फसल है वो पीली हो जाती है। सबसे पहले बात ये आती है कि इसका कारण क्या है और उसके बाद बात करेंगे इसके हम कैसे बचाव कर सकते हैं। किसान साथियों, अगर इसके कारण की बात की जाए तो ये एक येलो मोज़ेक नाम का वायरस है जिसके कारण जो हमारी मूंग की फसल है वो पीली पड़नी शुरू हो जाती है। किसान साथियों, इसका मेन कारण होता है जो हमारी सफ़ेद मक्खियाँ होती है, उसके कारण ये रोग हमारे जो पूरे खेत में फैल जाता है। आरंभिक स्थिति में ये रोग 10 से 15 पौधे प्रति एकड़ के हिसाब से देखा जाता है, लेकिन हफ्ता और 10 दिन के अंदर ये हमारे पूरे खेत में फैल जाता है। किसान साथियों, ये कि बहुत ही भयंकर रोग है, इसकी रोकथाम करनी बहुत आवश्यक है। अगर समय रहते इस प्रकार के रोग की रोकथाम नहीं की गई तो ये आपकी जो प्रोडक्शन है उसको काफ़ी नुकसान पहुंचाएगा, क्योंकि जितने भी आपके पौधे पीले हो चुके हैं उसके ऊपर नहीं तो फलियां लगेगी नहीं फूल आएंगे। इसलिए इस प्रकार के रोग का नियंत्रण करना, निदान करना आवश्यक है किसान साथियों। इसके नियंत्रण के लिए किसान साथियों, सबसे पहले जब भी आप मूंग की बिजाई करें तो जो येलो मोज़ेक वायरस है उससे जो प्रतिरोधक क्षमता वाले जितने भी हमारी किस्में हैं उनका उपयोग करें। और उसके बाद आप जब भी बिजाई करें तो आप स्ट्रेप्टोसाइक्लिन से या फिर स्प्रिंट एक फंजीसाइड है, इसके अंदर कार्बोडिजियम मैनकोजेब है, आप कोई भी फंजीसाइड ले सकते हैं। इन दोनों में से किसी भी एक के साथ अपने बीज को उपचारित अवश्य करें। उसके बाद बात आती है, फिर भी अगर ये रोग आपके खेत के अंदर हो गया है तो आप क्या करें। किसान साथियों, जैसा कि हम बता चुके कि इसका फैलने का मुख्य कारण जो है वाइट फ्लाई है। तो सबसे पहले आप अपने खेत के अंदर जो वाइट फ्लाई है उसका कंट्रोल करें। उसके साथ साथ जो पीलापन आ गया है, जो ये वायरस है, उसके उपचार के लिए आप एक फंजीसाइड का प्रयोग करें। वाइट फ्लाई के कंट्रोल के लिए आप एसिटा का प्रयोग कर सकते हैं 100 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, या फिर थायोमेक्साम का प्रयोग कर सकते हैं आप 100 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। इन दोनों में से आप कोई भी एक दवा ले सकते हैं। इन दोनों दवाओं के काफ़ी अच्छे रिजल्ट हैं। या फिर आप इमिडाक्लोप्रिड का भी प्रयोग कर सकते हैं 100 से 150 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से। किसान साथियों, अगर बात की जाए तो तीनों में से आपको कोई भी एक दवा का प्रयोग करना है, एसिटा का, थायोमेक्साम का या फिर इमिडाक्लोप्रिड का। उसके बाद इसके साथ आपको एक फंजीसाइड का प्रयोग करना है, क्योंकि जो आपकी फसल की पत्तियां पीली हो चुकी है उस वायरस से निजात पाने के लिए आपको इन दवाओं के साथ या तो आप स्टारलेट का प्रयोग कर सकते हैं, इसके अंदर कार्बोडिजिम प्लस मैनकोजेब है, यानी कि कॉन्टैक्ट बेस और सिस्टमेटिक बेस दोनों फंजीसाइड इसके अंदर मौजूद हैं। किसान साथियों, उसके बाद अगर फंजीसाइड की बात की जाए तो ये हमारे पास बायर कंपनी का इंट्राकोल के नाम से आता है। मूंग के अंदर हमने पिछले साल इसका उपयोग किया था, इसके काफ़ी शानदार रिजल्ट हैं। आप इसका उपयोग कर सकते हैं 250 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, इसके भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट हैं। पहले हमने जो दवा बताई थी आपको वाइट फ्लाई के लिए, प्लस ये फंजीसाइड, आप इसका उपयोग करें। किसान साथियों, इससे जो आपकी वाइट फ्लाई है वो ख़त्म हो जाएगी, प्लस जो आपका Yellow mosaic वायरस के कारण या फिर जिसे हमें मूंग के अंदर पीलिया रोग बोलते हैं, उसके कारण जो आपके पत्ते पीले हो गए हैं उसमें आपको काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। एक हफ्ता के पश्चात आप किसी भी मल्टी न्यूट्रिएंट का स्प्रे कर सकते हैं, क्योंकि न्यूट्रिशन की डेफिशिएंसी के कारण जितने भी पीलापन आया हुआ है वो आपका फिर उससे ख़त्म हो जाएगा। मल्टी न्यूट्रिएंट के लिए आप निशान एग्रो केमिकल्स का ग्रोमैक्स ले सकते हैं, इसके भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट हैं। या फिर आप सागरिका ले सकते हैं लिक्विड में, या फिर आप प्लांटो आती है लिक्विड में वो ले सकते हैं। आपको जो भी इजीली अवेलेबल हो मल्टी न्यूट्रिएंट आप वो ले सकते हैं। उसके साथ किसान साथियों आपको मैग्नीशियम सल्फेट वाटर सोल्यूबल का आपको अवश्य प्रयोग करना है एक किलो प्रति एकड़ के हिसाब से, क्योंकि न्यूट्रिशन जो हमारी फसल है उसके लिए काफ़ी आवश्यक होते हैं और मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी के कारण भी जो हमारे पौधे हैं उसमें विकृति हो जाती है। किसान साथियों, इस प्रकार आप जो आपकी मूंग की फसल में येलो मोजेक वायरस या फिर जिसे हम पीलिया रोग कहते हैं उससे काफ़ी आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। किसान साथियों, आने वाली वीडियो में आपको खेतीबाड़ी से संबंधित, गार्डनिंग से संबंधित और पशुपालन से संबंधित नई नई जानकारी देते रहेंगे। तब तक बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारे चैनल पर। धन्यवाद। जय हिंद।